बूल जाते हैं कि आपके जो प्रद मुख्य मंत्री हैं उन्होंने तो परिवार को त्याग दिया है वो परिवार के बारे में क्या जानते हैं वो क्या जानते हैं परिवार क्या होता है वो क्या जानते बहु बेटी क्या होती है कहते हैं कि यहां औरोतों की महिलाओं की सुरक्षा नहीं है जूट इन लोग जूट के सिवाए और कुछ नहीं बोलते है मैं आज 15 साल पारलिमेंट में रही हूँ अभी भी हूँ और जूट के सिवाए इन्होंने कुछ नहीं कहा महिलाओं के लिए हमेशा हम लड़े हैं ये जब सत्ता में हैं और सत्ता में नहीं थे तब भी इन्होंने महिला सुरक्षा के लिए एक शब भी नहीं का आज महिलाओं के लिए ये बाते करते हैं कहते हैं उत्तर प्रदेश में महिलाओं की सुरक्षा नहीं है इन लोग जूट डोंगी लोग है मुंबई भाशा में इनको फेकू चंद कहते हैं सिर्फ फेकते रहते हैं काम कुछ नहीं करते हैं और पल्लवी जी मैं आपको बताओं जैसे आपने कहा कि देखेंगे, देखते रहेंगे इनका काम यह है पिछले पात साल से सिर्फ देखी रहें काम कुछ नहीं किया अखिलेश यादव जी जो काम करके गए हैं उसी को देखी रहें, खुछ हो रहे हैं पीता काट रहे हैं उसके आगे कोई काम नहीं किया ताकत आप लोगों के पास है आप जिसको चाते हैं उसे ताकतवर बना सकते हैं ताकत हम लोगों के पास नहीं है जो कुर्सियों पे बैठे हैं उनके पास नहीं है इस बात को समझिए और इसको बहुत जोर से अच्छी तरह से 27 तारीक को दम लगा कर देखिए क्या होता है ज्यादा कुछ नहीं कहूंगी एक छोटी सी कविता है वो सुना दू इसका नाम है यूपी का लाल कौन है यूपी का लाल बहुत अच्छा अब मैं जब पंक्ती पढ़ूंगी इसके बाद आप लोग यूपी का लाल बोलेंगे बोलेंगे जो यूपी में लाया विकास की बोच्छार वो कौन है जिसने हर यूपी की बेटी को अपने आप को बनाया उनका ढाल वो कौन है जिसने जाद धरम भूल के पूरे यूपी को समझा एक परिवार वो कौन है जो यूपी की गद्दी में जो यूपी की गद्दी में नहीं फिर भी इप्यू वालों के दिल में बसा था पात साल वो कौन है और गद्दी जाने पर भी यूपी की सेवा करने से कभी न करा इंकार वो कौन है जो हर नوجवान को नौक्री देने पर तुला है यूपी के हित में रहे हर कर्म से जुड़ा है वो कौन है मैं माताओं से सुनना चाहती हूँ की यूपी का लाल कौन है माताओं आप बोलिए आपकी आवाज बुलंद है अगर आप बोलेंगी तो आपके बच्चे भी बोलेंगे अपना भला समझिए जिसको किसानों ने दिलवाया उनका हग जिसने किसानों को दिलवाया उनका हक हर गाउं यहां पहुँचना बनाया पक्की सड़क जिसने यूपी के मिट्टी को अपनी मा समझ कर रखा ख्याल वो कौन है? फिर एक बार कमल जो ना कर पाया कमल करेगा यूपी का लाल वो कौन है? बहुत बहुत धन्यवाद अगर 27 तारीक को नहीं नहीं मुझे गाना बना नहीं आता भाया यह गाना तो मुझे नहीं आता है यह तो यूपी के छोरों को ही आता है मैं पैदा हुई मध्यप्रदेश में बंगाली परिवार में मेरी शादी उत्तर प्रदेश में हुई यह मेरा ससुराल मेरा जिन्दाबाद नहीं इनका जिन्दाबाद नहीं हमारे यहां मेरी बेटी की शादी पंजाबी से हुई मेरी बेटी की शादी पंजाबी से हुई मेरे बेटे की सारी शादी साउथ इंडियन से हुई तो हमारे परिवार में कभी जात्पात देश-प्रदेश कुछ नहीं है मगर जैसा आप लोग जानते हैं गंगा चिनारे छोरा जो है वो हमेशा गंगा का ही रहेगा बहुत बहुत धन्यवाद अभी गंगा किनारे की छोरी को जिताईए बहु मत से आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद आप जीत गई फिर से बुलाईए फिर हम आ जाएंगे फिर गाने की कोशिश करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद अब हम सब को संबोधित करेंगी हमारी आदर निया माने निया सांसा डिंपल यादर जी बहुत धन्यवाद मंचपर आसीन श्री यतेश चंद्रसोंकर जी श्री राम सजीवन निर्मल जी केलाश चंद्रा केशरवानी जी अशर्फी लार शास्री जी श्रीभान सिंग यादव जी द्याशंकर यादव जी विनोत केशरा जी स्री प्रकाश पतेल जी डॉक्टर असलम जी जरीना अस्मानी जी जुवी सिंग जी जयाबच्चन जी और मंचपर जितने भी लोग मौजूद है और मेरे सामने समाजवादी के सभी काले करता हमारे आदर्निया बुजर्ग हमारी माताए मेरी प्यारी वेने और हमारे पत्तकार बंदूओ हम सभी जानते हैं कि 2022 का चुनाव हो रहा है बहुत ही महत्वपूर्ण चुनाव है की नहीं? जो लोग अनाव चुनाव बोल रहे हैं अब उनको समझ आ गया कि हवाएं बदल गई है मौसम बदल गया है और समाजवादी और गर्वर्णन की सरकार आ रही है हमारी पत्याशी पल्लवी पटेल जी जानते हैं? इस बार तीन बहुएं एक साथ आई है सिरातु की बहु पल्लवी पटेल जी इलावाद की बहु हमारी आदर ने अजाब अच्चन जी और मैं यूपी की बहु कहलो अपने आपको यूपी की बहु दिंपिल यादव बेटे ने तो सराथू के बेटे ने तो भोका दे दिया दिया की नहीं दिया अब मेरा मानना है कि सराथू की जनता अपनी बहु का मौका देने वाली है और ये बहु जो एक परिवार है जिनका जो जानती है परिवार कैसे चलाना है और जो समझती है परिवार का दुख दर्द वो ये जमेदारी लेने को तियार है और आप सब की जमेदारी लेने को दियार है और मुझे पूरा भरोसा है कि पल्लवी जी जो पड़ी लिखी है जमीन से जड़ी है सुरातू के सम्मान के लिए जमीन पर तो बैठ जाएंगी लेकिन अपने आत्म सम्मान को कायम रखेंगी और कभी भी स्टूल पर नहीं वैठेंगी पल्लवी जी ही सरातू को पल्लवत करने का काम करेंगी और जया जी जन घोश करने आज यहां पर आई है और मुझे पूरा भरोसा है कि सरातू की जनता साइकल का बटन दबा के इतने वोट देंगे देंगी की मंत्री जी भी शर्मिंदा हो जाएंगे होएंगे की नहीं होएंगे गुंडागर्दी की बात करते हैं सवाजवादियों के लिए लोग की नहीं करते बताइए मंत्री जी पे कौन-कौन से मुकद में लगे है ऐसी सरकार देगी है जिसने ऐसे मुख्यमंत्री जिसने अपने ही मुकद में हटाए हो और उख मुख्यमंत्री जिनोंने अपने ही मुकद में हटाए हो ऐसे कहीं पर हुआ है किसी भी परदेश में जहां पर ऐसी संगीन धाराएं लगी है और वो मुख्यमंत्री बनने के बाद अपने ही धाराएं और अपने ही मुकद में हटाएं हो तो जो लोग दूसरों को दूसरों पर इल्जाम लगाते हैं वो पहले अपने गरिबान में जाक के देख लें कि उनके क्या हाल है जनता जनता नौजवान माताएं बेने ऐसी सरकार बनाने जा रहे हैं जो नौकरिया देने वाली हैं हमारे युवाओं को जो महला सुरक्षा पर काम करेंगी जो गलत फहमी ये लोग फ़ला रहे हैं महला सुरक्षा के नाम पर मैं याद दिलाना चाहती हूँ कि 2000 के जो आकड़े थे NCRB के उसमें महलाओं के साथ जगन्य अफरात कम होए थे और इन पांच सालों में जो आकड़े आए हैं वे आकड़े बहुत ही दर्दनाक हैं हम जानते हैं कैसी कैसी घटनाएं आज महलाओं के संग हो रही है और बगेर इसके कि इन महलाओं का साथ दिया जाए उनके परिवार वालों को प्रतारत किया जाता है क्या हात्रस की जनता घटना भूल जाएंगे क्या हम लोग क्या जनता हात्रस की बेटी को भूल जाएगी हम जानते नहीं है कैसे उसको जला दिया गया था रात को और उसको अंतिन संस्कार जो एक हिंदू का धर्म है एक अधिकार है उसको भी वो नहीं करने दिया गया नहीं करने दिया गया था या और उनके परिवार वाले को जो पताणना दी गई थी जनता ने सब देखा है और वही उन्नाफ की बेटी के साथ जो हुआ था वो भी जनता नहीं भूलेगी उसके पताजी को पलिस वालों ने जेल में डालके मार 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 के उसको मार डाला इतना पीटा, इतना पीटा कि वह बच नहीं पाए तो मैं समझती हो, जनता त्यार है ऐसी सरकार हटाने के लिए जो जुन करती है, जो सितम करती है जो जाती वात विलाती है कि आप सब लोग त्यार है यह जो चनाव होने जा रहा है यह सखाली पल्लवी जी का ही चनाव नहीं है यह मेरा भी चनाव है आप क्या हमारा सम्मान रखेंगे कि नहीं रखेंगे दियाश अंकर जी बताईए जाह है चलिए, आप सब चीज जमेदारी है कि पल्लवी पदेर जी को इतने वोटों से जिताना है कि यहां के मंत्री जी भी शर्मिंदा हो जाए यह ऐसे करने से नहीं चलेगा मैं देखूंगी सरातू यह मेरा पहला प्रचार है और मैं आप लोगों से वादा करेंगे बतन दो दो चुने जिता के बेगेंगे यह मेरी भेंज ऐसी है और मुझे पूरा विश्वास है यह महिलाओं का सम्मान और हग की बात रखेंगी हमारे किसान भाईयों की बात रखेंगी युवाओं की बात रखेंगी और मुझे पूरा भरोसा है कि आप बल्लवी जी को अपना पूरा समर्चन देंगे बहुत सारी बाते में कहना चाहती हूँ ये सरकार जो मौझूदा सरकार है डबल एंजन की सरकार है ये बताईए कि जंक का रंग क्या होता है जब जंक लग जाता है लोहे में एंजन की बात हो रही है तो लोहा ही इस्तमाल होता है एंजन बनने में जंक का रंग क्या होता है? कौन का रंग होता है जंक का? मुझे लगता है जिस रंग के हमारे मुझूदा मुख्यमंतरी कपड़े पहनते उसी रंग का होता है तो ऐसे जंक वाले इंजन को हटाने का समय आ गया है और यूपी को वापस पट्री में लाने का समय आ गया है और मुझे पूरा और ये चुनाव कोई हमारा चुनाव नहीं रहे गया है ये चुनाव तो जंता लड़ रही है, जंता त्यार है ऐसे जंक वाले इंजन को हटाने के लिए और ऐसे इंजन को लाने के लिए जो उतर परदेश को एक संपन परदेश बनाएंगे जो उतर परदेश को आगे ले जाने की बात करेंगे जो हमारे किसान भाईयों की बात करेंगे आपने देखा कैसे हमारे किसान भाईयों ने 700 किसान भाईयों की जान गई की नहीं गई इन लोग को कोई पश्यत आप नहीं है कोई पश्यत आप नहीं है इन लोग के दिलों में रहन नहीं है इन लोग के दिलों में भावनाई नहीं है ये खाली लोग की भावनाओं से खिरते हैं वोट पाने के लिए और बाद में सब भूल जाते हैं भूल जाते हैं कि नहीं भूल जाते हैं हमारी युवाओं को कितनी नौकरिया मिली हमारा किसान के अगर दो बेटे और एक बेटी होती है एक बेटा किसानी करता है, एक बेटा फौज में जाता है, जाता है कि नहीं जाता है, फौज की नौक्रिया निकाल पाए कि नहीं निकाल पाए ये लोग, और आने वाले समय में अगर ये निकालेंगे भी, तो ये समविदा में रखना चाहते हैं, हमारे नौजवानों को, और जो एक एक बेटा तो फौज में जा नहीं सकता और दूसरे बेटों को रात रात भार जग के खेती करनी पड़ी है कि नहीं करनी पड़ी है अपने खेतों की चौकीदार बना दिया कि नहीं बना दिया अपने खेतों का और बेटी को कहां से पढ़ाएगा किसान अपनी, बताइए आंदनी दुगने करने की बात हुई किसी नहीं हुई थी महिंगाई इतनी बढ़ादी कि आंदनी तो आधी ही रह गई अब बताइए कहां जाए यूगा, कहां जाए किसान और महलाएं भी कहां जाए मैं समाजवादी पार्टी की कथनी और करनी में कोई फरक नहीं होता है तो मैं आज ये आप सबको विश्वास दिला के जा रहे हूं कि जब समाजवादी पार्टी की सरकार आएगी तो जैसे हमारे घोशना पत्र में कहा गया है खासकर महलाओं के लिए 33 प्रतिशर्ट का आरक्षन दिया जाएगा सभी सरकारी नौकरियों में कन्या वध्यादन बारवी प्रास कर लेंगी हमारी बेटियां तो उनको एक मुष्ट राशी दी जाएगी 36,000 रुपे की इसी के साथ BPL परिवार की महलाएं जो प्रसफ के समय 15,000 रुपे की राशी दी जाएगी ऐसी महलाओं को और हमारी बेटियों को और हमारी बेटियों की शिक्षा केजी से लेके पीजी तक मुफ्ट की जाएगी जो हम पेंशन दे जे थे अपनी महलाओं को पेंशन मिलती थी की नहीं पेंशन मिलती थी आने हाले समय में एक करोट से भी जादा महलाओं को पेंशन देनी पड़ेगी तो यह पेंशन हम देंगे और यह पेंशन हम 500 रुपे से बढ़ा के 18,000 रुपे पतिमाग देंगे जो सीधे महलाओं के अकाउंट में जाएगी और लापटॉप मिले यहाँ पे किसी को हमने सुना था लखनों में फोटो खिच्चाने के लिए कारेकरम कराए गया जहाँ पे फोन और लापटॉप बाटे गए लेकिन आखरी में चुनाव आने से पहले जंता को बेफ़कूव बनाने के लिए और जब समाजवादी पाटी की सरकार आएगी तो सब बच्चों को लापटॉप देने का प्रवधान भी रखा गया है और दिया गया है और आने वाले समय में फिर देने का काम किया जाएगा इसी के साथ जितने भी हमारे किसान भाईयों ने जान खोई है जो शहीद होए है हमारे 700 किसान भाईय और बजर्ग जन उनको 25-25 लाप रुपे भी दिये जाएंगे और जिन किसान भाईयों की मृत्य हुई है सान के द्वारा सबसे फ्रिया जानवर कौन सा है हमारे मुख्यमंद्री जी का तो जिन जिन हमारे किसानों की मृत्य हुई है सान के द्वारा उनको भी पांच लाख राशीर दी जाएगी सभी दो पहिये वाहन मालिकों को पतीमा एक लीटर पेट्रोल तथा ओटा रिक्षा चालकों को तीन लीटर पेट्रोल वर्स ठेक किलो CNGC मुफ्ट दी जाएगी और तीन सिलेंडर साल के मुफ्ट महिलाओं को दिये जाएंगे इन लोगों ने कनेक्शन तर दे दिये और सिलेंडर की कीमत कितनी बचा दी बताईए उन कनेक्शन का कोई काम है अब तो समाजवादी पार्टी सरकार आने पे सर महिलाओं को तीन सिलेंडर मुफ्ट दिये जाएंगे और इसी के साथ महिला सुरक्षा को लेकर मैं कहना चाऊंगी कि समाजवादी पार्टी सरकार के आने के बाद हम महिला सुरक्षा पे खास तोर पे काम करेंगे और हर गाउ में सीसी टीवी कैमरे लगाने का काम करेंगे हर गाउ में सीसी टीवी कैमरे लगाने का काम करेंगे और एक पूरी जिस तोर हमारे पुलिस करवी यहां खड़े हैं तो पूरी महला सुरक्षा एकाई बनाई जाएगी महलाओं के लिए पूरी पुलिस में एक अलग से एकाई बनाई जाएगी महलाओं की जिससे कि वो महलाओं के दुख दर्द को समझेंगे और उनको एक ऐसा, इसी के साथ मैं कहना चाऊँगी, कि यह चुनाव, भाथी महतवपून चुनाव है, ठेकी नहीं, यह युवाओं का चुनाव है, यह हमारी बेटियों का चुनाव है, यह हमारे किसानों का चुनाव है, यह हमारे सभी लोग का चुनाव है, और बढ़ चड़ कर इस चुनाव में हिस्सा लीजे, और ऐसे हराईए यहां के मंत्री जी को, कि उनको भी शरवाजाएगी, कहां वो पल्लवी पटेल जी के सामने आ गए, इनी शब्दों के साथ, इनी मैं आप, इहां समार्त करती हूँ और मुझे अ